इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं generated permissions के बारे में जो हमें मिलती हैं जिनका नाम रहता है authorizations and revocations permissions तो यह आपको मिलती कहां है और इनको आप कैसे बंद कर सकते हैं यह default कुछ settings होती हैं जो कि हमारे mobile में आती हैं तो अगर आप इनको बंद चालू करना चाहते हैं कहां से कर सकते हैं आप बंद हो गई हैं उनको चालू करना चाहते हैं तो यह सब कुछ कैसे कर सकते हैं कहां पर यह आपको मिलती है सब कुछ में आपको इस वीडियो में बताने वालों तो अगर लेका लास तक देखेगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीचेगा सबसे पहले आपको जो है सेटिंग्स में जाना होगा तो सेटिंग्स में चलते हैं सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहां पर नीचे जाना होगा नीचे आप पर मिलती आपको एडिक्सिनल सेटिंग्स तो एडिक्सिनल सेटिंग्स को खोल लेना है एडिक्सिनल सेटिंग्स को खोलने के बाद यहां पर आपको यह वाली सेटिंग्स मिल जाते हैं छेटे नंबर पर तो इसको खोल लेते हैं और खोलने के बाद यह आपको वही सेटिंग्स मिल गई जहां पर मैंने आपको बताया आप चाहे तो आप यहां पर इनको disable कर सकते हैं आप पर depend करता है लेकिन मेरा काम ता आपको बताना और यहां पर switches of individual applications होती हैं और application की generated permissions होती हैं इनके अंतर तो चाहे तो आप इनको on कर सकते हैं चाहे इनको बंद कर सकते हैं और यह जितना भी प्रोसेस हुआ हमारे Redmi Note 5 Pro में हुआ है अगर वीडियो आपर पसंद आई हो तो लाइक कर दीजेगा और चैनल को सस्क्राइब भी कर दीजेगा तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाए एंड टेक क्यार